हेलो फ्रेंज, मैं डॉक्टर अमेट डिरेक्टर डिवाइन कस्मेटिक सर्जरी और बहुत बहुत शुक्रिया अपने हमारे हाँ अपने हैर के लिए क्वेरी भीजी है आप हैर फॉल या हैर लॉस से सफर कर रहे हैं और हैर फॉल ट्रीटमेंट या हैर ट्रांसप्लांट की सर्च में है और मेरा आज फर्ज बनता है कि मैं आपको हैर से रिलेटेड बहुत सारी चीज़े बताओं जिससे आपके 90% सवालों का सुलूशन मिल जाए और आप नेक्स टेप ले इस छोड़ी सी प्रेजेंटेशन को सुनिए इसके बाद आपके पास प्रेजेंटेशन भी आएगी जो आप तसली से देख सकते हैं इसके बाद आप अपने प्रोसीजर की बुकिंग भी करा सकते हैं या फिर मेरे साथ वीडियो कंसल्टेशन या मेरी टीम के साथ आप वीडियो कंसल्ट कर सकते हैं जो फोन नमबर्स मैं आपको दूँगा उस नमबर्स पर आप हमसे बात कर सकते हैं So, 7 things जो साथ जैसी चीज़ें जो आपको hair transplant के बारे में ज़रूर जानने चाहिए hair restoration क्या होती है, classification, grades, क्यूं हमें diagnosis करना चाहिए कि किस तरह की classification है अगर hair fall हो रहा है तो क्या treatment, treatment plan के लिए क्या determining factors होते हैं कौन-कौन सी techniques होती है, surgery कैसे होती है, PRP क्या चीज़ है, hair fall treatment किस तरह करते हैं post-operatively हम क्या-क्या precautions ले सकते हैं, complications क्या हो सकते हैं एक transplant में क्या transplant अलग तरह के का कोई cancer develop कर सकता है then हमारी specialized technique long hair transplant की और synthetic hair transplant की तो quickly उसको भी हम लोग discuss करेंगे, तो आगे चलते हैं first thing, बहुत सारे लोगों को hair fall हो रहा होता है, या फिर आगे की area का बाल खतम हो गया है, जिसमें transplant करना है, और पीछे की तरफ हमको hair fall treatment करना है so हम लोग हमेशा हर patient को बोलते हैं कि hair restoration treatment करना है जिसमें हो सकता हमें transplant के साथ-साथ hair fall का treatment भी देना पड़े या फिर खाली hair fall treatment, suppose आप आज hair transplant को afford नहीं कर सकते for some any reason, तो हम suggest करते हैं कि hair fall treatment तो शुरू कर दीजे जो है कम से कम उसको improve कर देते हैं, उसकी condition better कर देते हैं या अगर खाली बाल गिर रहे हैं तो उनको हम रोक सकते हैं तो हमारे पास treatments क्या क्या है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपके पास पर जब presentation आएगी तो एक video भी होगा जिसको आप click करके detail में देख सकते हैं finasteride, PRP, PRP 75% लोगों में effective है, minoxidil कुछ लोग तेल लगाना या mesotherapy suggest करते हैं, vitamins या फिर कुछ ऐसे treatments हैं, laser, herbal, जिनको बिलकुल भी कोई action नहीं होता, जो मैं suggest नहीं करता, दो जो treatments हैं वो हम इसमें study करते हैं, finasteride को जो role है, हमारी body में जो बाल गिरते हैं, वो DHT की वज़े से गिरते हैं, जहां-जहां पर आपको ये video दिखाए दे, आप इसको बाद में click करके आराम से देख सकते हैं, इसकी अलग से जो presentation होगी आप बहाँ पर click करके देखें, DHT, जो की हमारे body में cockroach की तरह होता है, जो बालो को गिराता है, finasteride एक soldier की तरह उस cockroach को मार देता है, और hair को बाद में गिरने से रोकता है, vitamins एक खाद की तरह होता है fertilizer की तरह, organic fertilizer की तरह, जो soil को rich करता है और better improve करता है, minoxidil और PRP का रोल होता है blood flow बढ़ाना skin में, PRP blood flow की vessels को बढ़ा देता है अगर हम देखें कि पानी जा रहा है, पानी की pipes बढ़ा देता है और minoxidil खाली पानी की pipe को मोटा कर देता है so यह फरक होता है, PRP much more effective है हम लोग patients को बोलते हैं कि minoxidil की जगे आप PRP treatment कीजे hair transplant के बाद तो definitely हम लोग PRP treatment suggest करते है so अब आगे बढ़ते हैं transplant की तरह transplant के regarding बहुत सारे myth है आज unfortunately 80-85% जगे आप जब clinics check करेंगे वो check नहीं करता कि कौन उनके doctor है सबसे पहले चीज़ देखें कि MBBS साड़े 5 साल की होती है जिसमें हम लोग basic MBBS की training करते हैं जो doctors होते है जो homeopath और ayurved specialist होते हैं मेरी बहुत respect है उनके लिए लेकिन वो MBBS नहीं करते हैं वो basic medicine नहीं करते हैं अभी भी आप देख रहेंगे करोना की times में किसी भी आयूश को ayurved specialist ये homeopath specialist को treatment के लिए नहीं बुलाया जा रहे क्योंकि वो doctors नहीं है लेकिन उनी doctors से आप hair transplant कर लेंगे ये अचरज की बात है सोचने वाली बात है क्या आप ऐसे doctor से hair transplant करेंगे जो की MBBS तक नहीं है क्या वो surgery जानते हैं क्या वो side effect जानते हैं medicines का वो किस हग से ऐसे treatments दे सकते हैं जिनके बारे में उनकी training ही नहीं है so MBBS के बाद super specialization होती है तीन साल की जिसमें surgery branch होती है और medical branch होती है medical की branch MD के लाती है इन में से बहुत सारी speciality surgery करते हैं लेकिन किस लिए, कैसे, किस हक से क्योंकि surgery तो MS की degree है तो अगर इनको surgery करने है तो इनको पहले MS की degree लेनी चाहिए general surgery करने के बाद जहांपे हमें surgery के skills सिखाये जाते हैं उसके बाद हम लोग super specialist बनते हैं जो कुछ cancer surgeons हैं या plastic surgeons हैं, cardiac surgeons हैं जो heart surgery करते हैं लेकिन एक heart surgeon hair transplant नहीं कर सकता क्योंकि उसकी speciality heart है plastic surgeons की जो speciality वो hair transplant है, liposuction है face की surgery है, या फिर gynecomastia है तो यह जो branch है यही एक branch है जो कि hair transplant करने के लिए allowed है, वही dentist है जो BDS करते हैं, लेकिन उनने MBPS कहा करी, मुझे नहीं समझ में आया और दांतों के बीच में बाल कब उपने लग गए मुझे नहीं पता, तो इस वज़े से मेरी request है, अगर आप आज के बाद जिस clinic से बात करें, प्लीज चेक कीजे डॉक्टर कौन है और उनकी degrees जरूर चेक कीजे आप जानते हुए गलट decision लेंगे तो जिमेदारी आपी को उठानी पड़ेगी आगे चलते हैं कि science क्या है transplant की, बहुत important लिए अच्छा वीडियो है, आप जरू देखिएगा बाद में जब मैं आपको slide बेजूंगा, ये permanent zone होता है इन red lines के बीच में permanent zone, यहाँ से बाल कभी नहीं गिरेंगे, ये DHT resistant होते हैं यहाँ से कभी, DHT act नहीं करता इन पर, और यहाँ से जब हम बाल लेंगे मैं कहीं पर भी लगाँ, चाए मैं इधर लगाँ, चाए आगे लगाँ वो बाल कभी नहीं गिरेंगे, इस वज़े से हम कहते हैं कि permanent zone के अंदर है कि आपके बाल हमेशा permanent रहेंगे, कभी भी नहीं गिरेंगे FUE टेक्नीक एक ऐसी टेक्नीक है, है transplant की जिसमें कभी-कभी इसकी violation हो जाती है मतलब, बहुत बड़े cases आपको कई बार बोला जाएगा 35,000 graft, 4000 graft FUE से उसमें होता क्या है कि आपको इस permanent zone के बाहर जाना पड़ता है बालों को लेने के लिए, मैं आपको एक फोटो दिखाऊंगा बाद में नीचे भी जाना पड़ता है, अब आप खुद समझ सकते हैं कि अगर यहां से बाल लिए गए यहां से बाल लिए गए तो 30-40% आपके बाल future में गिर जाएंगे और बहुत सारे patients के ही complain करते हैं कि हमने FUE कराए और हमारे 2 साल में बाल गिर गए यह reality है, तो इससे बचे हमेशा permanent zone के अंदर ही रहना है कभी भी बहुत बड़ा transplant FUE से मत कीजे आपके requirement अगर जादा है तो आपको combination treatment करना ज़रूरी है आप यह देख सकते हैं यह अच्छा transplant है जिसमे permanent zone के नीचे अंदर रहके बाल लिए गए है इनका permanent result आएगा यह खराब hair transplant है जिसमें permanent zone के बाहर लेके बाल लिए गए है बस patient को खुश करने के लिए कि हमने बहुत बाल कर दिये हो सकता है किसी technician नहीं operation करा हूँ इनका और आप देखेंगे कि इनके future में up to 40% बाल गिर जाएंगे 7 steps जो की एक अच्छे hair transplant result को assure करते है एक बहुत अच्छी hairline बननी चाहिए जिसमें front के area में हमेशा single या double follicle ही होना चाहिए एक zigzag pattern होना चाहिए कभी भी सीधा pattern नहीं होना चाहिए front hairline के पीछे multifollicle graft मतलब 24 या 5 follicle के grafts होनी चाहिए density aim होना चाहिए बहुत सिंपल यह सारे grafts हैं किसी में एक बाल दो, तीन, चार, पाँच नव एक सवाल आता है क्या हम इनको थोड़के, काटके इनको दो grafts बना सकते हैं आप कर लिजे लेकिन बाल डामेज हो जाएंगे बहुत doctors आपको यह बोलते हैं कि हम लोग सिरफ one or two follicle निकालते हैं तो वो बालों को actually damage कर रहे हैं तो इन चीजों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है early stages of baldness की तरफ आते हैं अगर हम लोगों को 3-3,500 बाल यह देखें कि यह area जो front का है अगर हमको इतना cover करना है तो 3-3,500 बाल लगते हैं इसे थोड़ा सा छोटा है तो करीब 2-5,000 बाल में लग जाते हैं अगर हमारी baldness यहां तक जा रही है तो 4,000 यहां तक जा रही है तो 5,000 इधर तक जा रही है तो करीब 6,000 और डिपेंड करते हैं front की headline है कोई भी technique कर सकते हैं और बहुत अच्छे results आते हैं very high density यहीं अगर more severe है तो यहां पर करीब-करीब 5,000 बाल लगते हैं तो अगर आपकी baldness कुछ ऐसी सी मिलती जुलती है तो यहां पर करीब-करीब 5,000 बालों की requirement है technique आप कोई भी कर सकते हैं again अगर आप FUE करें या FUT करें लेकिन अगर आपको suppose जैसे इनका पीछे का भी मैं दिखाऊंगा मैंने इनके 10,000 बाल लगाये थे तो मैं हमेशा combination करता हूँ कभी भी FUE या FUT से 10,000 बाल कोशिश ना करें बहुत problem होगी combination से हो सकता है या फिर दो बार में first time में FUE कभी नहीं करना चाहिए अगर आपको more transplant future में करने पने reason समझे donor area बिलकुल खतम हो जाता है अगर आपने बहुत जादे extensive FUE किया तो donor area इतनी thinning हो जाती है दूर से नजर आता है और आपके बालों की quality बहुत खराब हो जाती है तो खाली 5000 बाल करने हैं 5000 बाल and then जैसे जैसे baldness बढ़ती जाती है 6000 बाल then crown के area में कुछ लोग बोलते हैं कि density उतनी अच्छी क्यों नहीं आती उसका reason बहुत simple है crown एक curve होता है curve का surface area थोड़ा सा जादा है compared to normal front के मुकाबले आप देख पा रहे है यह जो curve है यहाँ पे जब बाल ग्रो करते हैं यह इस तरहे pattern में ग्रो करते हैं एक sunburst बोलते हैं तो बीच में थोड़ी थोड़ी light उसमें जा सकते हैं इस वज़े से crown की इतनी high results नहीं आते बाल सारे उख जाते हैं बट उतना high result नहीं आता बट crown जरू करना चाहिए results overall काफी appreciatively अच्छे होते हैं अगर किसी के curly बाल है तो उनका result बहुत अच्छा आता है यह समझते हैं कैसे अगर straight बाल होता है तो light बीच में जाके सर को hit करती है और reflect off करके आप उसको देख सकते हैं वही curly बाल जो कि टेडर मेडर से बाल होते हैं light जब आती है तो बालों को hit करती है reflect करके आपको काला ही दिखाए देता है आपको scalp नहीं नजर आता तो इस वज़े से अगर किसी के गुंगराले बाल है curly बाल है तो उनका result much better आता है सवाल आता है कि treatment cost इतनी क्यों vary करती है कोई doctor 20,000 में कर रहा है कोई 4,000,000 ले रहा है हमेशा plastic surgeon के साथ treatment करना आपने ये तो समझ में आ गई experience बहुत ज़रूरी है जैसे हम लोगोंने अब तक 6,000 से ज़्यादा है transplant करे हैं जितना experience हमको है शायद North India में और शायद all over India इतना high experience किसी plastic surgeon को नहीं होगा तो doctor को देखना बहुत ज़रूरी है, मिलना बहुत ज़रूरी है registered doctor होने चाहिए, clinic registered होनी चाहिए वो extremely essential है जो OT team है, technicians की team है assistants की, वो भी registered होने चाहिए उनकी degrees ज़रूरी चाहिए facility को देखिए, कोई make shift तो नहीं है कोई सस्ती सी जगे तो नहीं लग रही कि कमरे को बदला और operation room बना दिया जो consumable products है वो real होने चाहिए, कोई reuse नहीं होने चाहिए follow up system है कि नहीं कि आपको properly follow up किया जाएगा किस तरह की assurance दी जा रही है आपको की result आएगा आप खुद से सोचे आज के दिन चीज़ें इतनी expensive है staff की salaries है marketing costs होती है क्या 30-40,000 में कोई transplant हो सकता है खुद से एक logic बना के सोचे कि क्या वो doctor किस लिए transplant कर रहे है क्या वो really doctor भी है कि नहीं then selection कैसे करनी है plastic surgery की हमेशा plastic surgeon team होने चाहिए हर center जो transplant कर उनको एक से ज़्यादा technique आनी चाहिए वो mandatory है minimum experience 5 साल और 400 surgery का होना चाहिए किसी और doctor को बुला के नहीं करना चाहिए outsource model ठीक नहीं है transplant का उसमें खराब results आते हैं degrees का जैसे मैंने का follow up program अगर doctor हमेशा सामने होने चाहिए आपके available होने चाहिए अगर कोई problem हो आपकी बार doctor से होनी चाहिए facility और degree को जरूर check कीजिए FUE, FUT के differences बहुत लोग पूछते हैं result wise दोनों same है बहुत बड़े situations में FUE नहीं करना चाहिए बड़ा transplant करना है तो combination कीजिए या first stage में FUT कीजिए result 100%, 100% maximum number of hair FUE में 500 तक FUT में 7000 तक scar दोनों में आते हैं, please याद रखे हर technique में निशान आता है चाहे line हो, चाहे dots अगर आप shape करेंगे तो दोनों दिखेंगे, shave नहीं करेंगे तो दोनों नहीं दिखेंगे, तो scar कोई criteria ही नहीं है, अगर आपको ये बोला जाए, के हमारे करें FUE में निशान नहीं हाता, तो मेरी request है उस clinic से उठके चले जाएगा, वो आपको जूट बोल रहे हैं, कोई ऐसा hair transplant नहीं है जिसमें निशान ना आए, पें दोनों में FUE में density कम हो जाती है, और strip में पीछे की density, बिल्कुल सेम रहती है, अगर हम ये देखें इतनी extreme baldness है, आगे की एरिया में normal life में, यहाँ 25-30,000 बाल होते हैं, यहाँ 25-30,000 बाल और पीछे 25-30,000 क्या हमारे पास कभी भी इतने सारे होंगे कि हम पूरा सार ढख सकें, तो आप में से किसी के अगर इतनी ज़्यादा hair loss हो चुका है, सबसे पहली चीज़ कभी भी पूरा area कभी हम ढखी नहीं सकते हैं जो हमारा donor area है, यह maximum 35-40,000 बाल रखता है और 10-15,000 बाल ही maximum निकल सकते हैं, दो 3 बार में, तो क्या हम पूरा ढख सकते हैं कभी भी नहीं, सबसे पहली चीज़ अगर आपको कोई कहे, कि मैं पूरा का पूरा area ढख दूंगा तो नहीं हो सकता, क्योंकि उसको spread out करना पड़ेगा, और reality में हम लोग ये area को अच्छी तरह भर सकते हैं 7,000 बाल से, इस area को करीब 5,000, लेकिन यहां पे तो हम सिर्फ spread ही कर सकते हैं, जादा coverage नहीं दे सकते हैं तो इन बातों का ध्यान रखिए, मेरी जो ये presentation है, यह आपके सवालों का जवाब देने के लिए है, FUE की निशान आते हैं, यह देखें, dots clearly visible dots है, FUE के और यहां पे FUT की line देखें, आपको नजर भी नहीं आएगी, और यह इतनी fine line होती है, कि 90% patients में FUT का scar नजर ही नहीं आता है, तो आप देखेंगे, इसमें पूरा मैंने explain किया, इस वीडियो में अगर आप कोई clinic में जा रहे हैं, और उन्होंने यह advertisement लगा है, यह 16 साल से मैं एक advertisement को देख रहा हूँ, Germany की clinic की photo है, जो कि India में 20-30% clinics इस photo को दिखाते हैं, आप देख पा रहे हैं, यह कोई number है, इंडिया का इन number है, जबकि यह clinic Germany की किसी clinic की patient है प्लीज यह ध्यान रखिए कि कभी भी इस photo वाली clinic में तो जाएगा मत, उनके पास results नहीं है, यह proof है कि आज के दिन outsource model चलता है technicians, अलग-लग technicians clinics को contact करते हैं, उनसे contract करते हैं और आके operation करके चले जाते हैं यह दो videos बाद में जरू देखेगा इसमें FUT versus FUE है जिसमें FUE की reduced density और FUT में कोई फरक ही नहीं पड़ता तो यह आपको बहुत शौक होगा कि FUE में density कम हो जाती यह पीछे की और FUT में कोई फरक नहीं पड़ता तो इन videos को जरू देखेगा, आपको काफी शौक लेगा यह मैं दिखा चुका हूँ किस तरह एक खराब FUE आपका पूरा का पूरा transplant खराब कर सकता है टेकनीक कैसे चुनते हैं 5000 बाल तक कोई भी टेकनीक अगर future में और transplant की जरू होता है तो first time always FUT या combination बाल पतले हों तो FUE मत कराईएगा हमेशा T कराईएगा अगर mega session है तो single stage में या two stage में कर सकते हैं अगर curly hair हैं कभी भी FUE मत कीजिएगा curly hair में हमेशा FUT ही recommended है doctors FUE क्यों suggest करते हैं क्योंकि बहुत असान है करने को teams मिल जाती है technicians आके कर जाते हैं FUT को manage करना मुश्किल होता है expensive होता है और plastic surgeon होना mandatory है FUT करने के लिए इस वज़े से 90% clinics FUE ही बोलती है pre-op testing में viral markers करते हैं आज के दिन COVID test भी mandatory हो गया है और LFT liver के test normal blood sugar test है वो हमारी teams आपको बता देंगी कुछ results जो आप बाद में तसली से देख सकते हैं कि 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 quality के results divine पे हम लोग produce करते हैं long hair transplant एक ऐसा transplant जिसमें हम एक भी बाल नहीं काटते ना donor ना receiving तो आप तीन दिन के बाद आप office जाएंगे तो किसको पता भी नहीं चलेगा कि आपने transplant किया है तो ये एक unique special technique है hair transplant की synthetic hair transplant जिसमें lab में बनाए हुए बालों को लगाया जाता है उसमें suppose आपका donor area weak है तो ये खरीद के हम लोग बाल लगाते हैं और बहुत उंदा results आते हैं इससे so synthetic hair transplant एक ऐसी चीज है जो कि आप consider कर सकते हैं तो friends ये एक presentation थी जिसमें मैंने कोशिश करी है कि आपका 90% questions मैं answer कर पाऊ अब इसके बाद 9-8-1-9-9-4-17 पर आप contact करें appointment के लिए और information चाहिए तो मेरी team आपको consult करेगी मुझ से आप एक consult करना चाहते तो मैं एक 3D consult मैंने बनाई है आपके लिए जिसमें आप मुझ से consult करके अपनी पूरी situation को मैं आपके सामने live इस तरह समझाओंगा जैसे आप मेरे सामने बैठे हैं और आप बहुत enjoy करेंगे वो concern so have a good day and wish you all